सब्सक्राइब किजिए दुनिया के सबसे आसान तरीके से इंगलिश सिखने के लिए देवा इंगलिश स्पकन क्लास को और बेल आइकन को भी क्लिक कर दिजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे Hi friends, welcome to the desk. Deva English Suspakin Class. Friends, Kaise Up. How are you? Well, I am also very well. Friends, in the last class, I taught you about the use of since, for and has been, have been. Today I am going to teach you about the sentences where we put since and for but we don't put been. मतलब उस तरह के sentences जिसमें हम since or for तो लगाते हैं but been नहीं लगाते हैं तो let's start the class of the day जो पिछली classes में ने बताया था has been, have been or since or for का इस्तमाल उस तरह के sentences में जो भी वो sentences थे उसमें sentence में कहीं वर्व यानि क्रिया नहीं था इसलिए हम उसमें been लगाते थे but आज जो हम sentence बनाएंगे उसमें क्रिया होगा, वर्व होगा इसलिए हम इसमें been नहीं लगाएंगे काफी समझाने के बाद भी हमारे class में मैं देखता हूँ स्टुडेंट्स काफी देर तक confused रहते हैं इसमें कि यार कि इसमें time दिया है तो इसमें भी बीन लगेगा तो इसमें भी हम has been और have been लगा देते हैं वो समझ नहीं पाते हैं कि बीन कौन सा sentence लगेगा किस तरह की sentence में लगेगा तो हम आज वही confusion क्लियर करेंगे कुछ नहीं खाया है मैंने सुभे से कुछ नहीं खाया है तो इसमें वर्व गया है खाना इसमें टाइअ फॉर्ब सिर्यट भी दिया है सब कुछ बता है और रेप्रिजेंट फर्फेक्ट टेंस का sentence भी है सिंस फॉर भी लग रहा है फिर हम इसमें बिन क्यों नहीं लगाते हैं इसी बात को लेकर स्टुडेंट कन्फूज रहते हैं तो I have not eaten anything since morning कि मैं इसे सुबह से म भूखा हूं कुए तो इसमें कहीं वर्व कृःया न आ रहा हुए कि इसमें वर्व है अगर आप किसको कहते वर्व COB कि यह किसको कहते हैं तो आपको ये भी समझ माँ जाएगा कि इसमें वर्व है कि नहीं है तो इसमें कई वर्व नहीं है इसलिए हम उसको सीधा बनाते थे I have been hungry since morning ठीक है इस तरह का संट्रेश ये फारक है इसमें करिया होगा इसमें करिया नहीं था इसलिए हम इसमें बीन का इस्तेवाल करते थे ठीक है तो हम कुछ और संट्रेश लेते हैं दसे उसने दस साल सेना में काम किया है उसने दस साल सेना में काम किया है तो he has worked in army 10 साल मतलब 4 हो जाएगा 4 10 years ठीक है उसने बच्पन से गारी नहीं चलाई है उसने बच्पन से गारी नहीं चलाई है इसमें क्या भार हो गया गारी चला ना तो ही हैज नौट ड्रिवन कार सिंस चाइल्ड़ूट अभी आपको समझ में आ रहा ना कि हम इसमें बीन क्यूं नहीं लगाते और इसमें बीन क्यूं लगाते थे ठीक है फ्रेंट्स तो पिछली क्राइश में जो मैंने बताया था है इस बीन और है बीन वाले संट्रेश के लगाते थे क्योंकि उसमें क्रिया यानि वर्व नहीं था उसमें होना था बस होना या बनने की बात हो रही थी इसलिए उसमें हम बीन लगाते हैं होने और बनने के लिए बीन का इस्तमाल करते हैं ठीक है और इसमें करना है इसमें मतलब होता है कुछ किया जाए कुछ करना तो इसमें कुछ किया कर जाने के बात हो रही है, किये जाने के बात हो रही है, इसलिए हम verb का इस्तेमाल करते हैं, और जिस sentence में, present perfect tense के sentence में, जिस sentence में verb है और period of time भी दिया हुआ है, तो इसमें हम been नहीं लगाएंगे, बलकि सिर्फ has have, और since for का इस्तेमाल करेंगे, और verb का thought form ठीक है friends, तो उमीद करता हूँ कि इन sentences के त्वरा आपका concept clear हो गया होगा, कि बिन हम इस तरह के sentences में क्यों नहीं लगाते हैं, और किस तरह से इस तरह के sentences को बनाते हैं, ठीक है friends, तो कुछ sentences हम और लेते हैं, स्क्रीन पे, देखें He has slept for 10 hours, वह दस घंटों से सोया है He has not met me for many days, वह बहुत दिनों से मुझे से नहीं मिला है He has not written me later for 10 years, उसने 10 सालों से मुझे कोई पत्र नहीं लिखा है What has he eaten since morning, उसने सुबे से क्या खाया है He has not taken rest for 8 years, उसने 10 सालों से आराम नहीं किया है I have not seen dead body since childhood, मैंने बच्पन से मृत शरीर नहीं देखा है तो ठीक है friends, तो उमीद करता हूँ कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि किस तरह के sentences में has been, have been और since for लगता है और किस तरह के sentences में has, have लगता है, since for भी लगता है बट been नहीं लगता है, ठीक है friends, तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot, धन्यवाद